नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज 9 जनवरी 2023 है। आज 9 जनवरी 2023 का प्रथम शिफ्ट का जो पेपर है आज इस वीडियो में करेंगे, जिसमें आज करेंगे हम सामान्य हिंदी। आइए देखते हैं सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। साथियों, ये पहले गद्यांश पूछा जाता है, ये आपको पूरा गद्यांश पढ़ना है और इसके सभी क्वेश्चन जो दे रखे हैं इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक, इनके सभी के आंसर इस गद्यांश में से छांट के देने हैं। गद्यांश आप पढ़ लीजिए और इसके बाद में नीचे आंसर आप क्वेश्चन दे रखे हैं, नीचे क्वेश्चन के आंसर देने हैं। क्वेश्चन दे रखा है, शून्य के बारे में कौन सा वाक्य सही है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। इसका right answer option number second हो जाएगा, यानी शून्य मानव जनित आविष्कार है। साथियों, इससे पहले हम दो वीडियो बना चुके हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र तथा पर्यावरण अध्ययन पर, आप नीचे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 है, संख्याओं के संदर्भ में कौन सी अवधारणा समझानी सबसे कठिन है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी शून्य एक से छोटा है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन है, जैसे हम वीडियो सेंड करते हैं तो आप तक जल्द पहुंच पाए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में किसने पहले पहल शून्य को संख्या के रूप में मान्यता दी? विश्व में किसने पहले पहल शून्य को संख्या के रूप में मान्यता दी? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 93 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी मध्य अमेरिका ने। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94। 94 में पूछा है, शून्य एक ही समय में एक अमूर्त विचार और एक वास्तविकता है का आशय है, यानी नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको छांटना है। 94 का सही आंसर ऑप्शन नंबर वन आ जाएगा, हो जाएगा, यानी यह दिखाई नहीं देता परंतु इसका अस्तित्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 95। 95 पूछा है, शून्य की अवधारणा आने पर भी मनुष्य ने इसे बहुत समय तक संख्या क्यों नहीं समझा होगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांटना है। 95 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी मूर्त चीजों से शून्य की समृद्धता न होना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96। 96 में पूछा है, किस शब्द में अब उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, राइट आंसर आपको बताना है कि अब उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है।
तो इसमें आपका 96 का यानी अवधि, अवधि में इसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 97। 97 में पूछा गया है, इतिहास में किस प्रत्यय का प्रयोग किया जा सकता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको छांटना है। 97 का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड यानी एक। इतिहास में एक प्रत्यय है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98। 98 में पूछा है, वैज्ञानिक में मूल शब्द है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। वैज्ञानिक में मूल शब्द है। 98 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा यानी ज्ञान। ज्ञान इसमें मूल शब्द है। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र का संधि विच्छेद है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, स्वतंत्र का संधि विच्छेद बताना है। 99 का ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा यानी स्व प्लस तंत्र, यानी स्वतंत्र, स्वतंत्र का ये संधि विच्छेद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर पहला यानी फर्स्ट है, ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अब 100 से आगे होंगे क्योंकि ये आपसे दोबारा निन्यानवे तक रिपीट हो चुके हैं, अब 100 से आगे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 100। इसमें आपका पद्यांश दे रखा है, आपको ये पद्यांश पढ़ना है और इसका अर्थ निकाल के आपको 100 से लेकर 105 तक ये आपको आंसर देने हैं। गद्यांश ये दे रखा है, क्वेश्चन दे रखा है, सौवां क्वेश्चन है, इस पद्यांश में मुख्यतः किसकी बात की गई है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, ये यानी धरती की, धरती की बात की गई है इस गद्यांश में। क्वेश्चन एक, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, एक सौ एक में धरती पर आने वाले संकटों के लिए उपयुक्त शब्द नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा यानी सिंधु। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। एक सौ दो में पूछा है, धरती को कौन डुबोना चाहता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला यानी अत्यधिक वृष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन, 103, धरती अनमोल है भाव पद्यांश की किस पंक्ति से अभिव्यक्त हो सक रहा है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 104 का सही आंसर क्या होगा? सॉरी, 103 का सही आंसर क्या होगा? 103 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी मोल नहीं ले पाए उस इसको। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104। 104 में पूछा है सिंधु का पर्यायवाची शब्द नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं जिसमें तीन सिंधु के पर्यायवाची हैं और एक सिंधु का पर्यायवाची नहीं है। इनमें से सही आंसर आपको बताना है। जलद, जलद ये मीन्स होता है आपका जल से, जबकि उददे, उददे सिंधु का हो गया, सागर भी हो गया, और जलद, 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 जलद होता है, जलद ये है जलद, जलद ये आपका पानी का पर्यायवाची नहीं है, ये सिंधु का नहीं होगा। ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105। 105 में पूछा है निम्नलिखित में से भिन्न शब्द युग्म है, इसमें भिन्न शब्द युग्म छांटना है। 105 में कौन सा है? इसमें साथियों ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी भूचाल और भूकंपों, ये आपका भिन्न शब्द हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106 से आगे करेंगे, ये फिर से रिपीट हो गए। 106वां क्वेश्चन है, यदि शिक्षक विद्यार्थियों को शब्दावली सीखने में मदद करना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सबसे प्रभावशाली होगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर होगा 106 का सही आंसर ऑप्शन नंबर 1, यानी कहानियों और चित्रों का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा है बहुभाषावाद शिक्षा का एक ऐसा संसाधन है जिसका उद्देश्य है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 107 का सही आंसर क्या होगा? 107 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी शिक्षण अधिगम के लिए शिक्षार्थियों की भाषाओं का उपयोग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा है किसी पाठ्य सामग्री से कोई विशिष्ट सूचना निकालने के उद्देश्य से उस पाठ्य सामग्री के किसी अंश को बारीकी और गहनता के साथ पढ़ने का कौशल कौन सा अवबोधन कर सकता है, कहलाता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है।
108 का सही आंसर क्या होगा? 108 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी अनुमानिक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109। 109 में पूछा है, बहुबुद्धि के सिद्धांत के संदर्भों में निम्नलिखित में से कौन सी बुद्धि भाषा से संबंधित है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 109 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी भाषाई मौखिक बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा है, इसमें से कौन सी बहुभाषावाद के लाभ हो सकते हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 110 का सही आंसर क्या होगा? 110 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी पहला, सेकंड और फोर्थ ये अनुसरण करते हैं। पहले में कहा गया है समृद्ध शब्दावली और प्रभावशाली भाषण, और सेकंड में कहा गया है अन्य संस्कृतियों के प्रति सहिष्णुता और सम्मान, और फोर्थ में कहा गया है पराभाषिक जागरूकता। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111। 111 में पूछा है, वाइगोत्स्की के अनुसार जब कोई बच्चा या बच्ची भाषा की मदद से अपने स्वयं के कार्यों को निर्देशित करता है या करती है, लेकिन वह भाषा दूसरों के लिए श्रव्य नहीं है, इसके वाचन को क्या कहे कहेंगे? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 111 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी आंतरिक भाषण कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112। 112 में पूछा है, भाषा विज्ञान की कौन सी शाखा संदर्भ में भाषा से जुड़ी है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 112 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी उपयोगिता विज्ञान। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा है, शिशुओं में भाषा के विकास के संदर्भ के कथन अ और ब पर विचार करें। कथन अ दे रखा है, शैशवावस्था से बच्चों की वाक नली एक वयस्क मानव की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है। ब कथन दे रखा है, 6 से 12 महीनों के दौरान एक बच्ची तरह तरह के बबलाना और दोहराव वाले बबलाना में संलग्न है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 113 का सही आंसर क्या हुआ? 113 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी अ और ब दोनों सही हैं, यानी अ भी अनुसरण करता है और ब भी अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114।
114 में पूछा है, एक बोली एक बोली मानक बोली का दर्जा पाने के लिए निम्नलिखित चरणों से गुजरती है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 114 का सही आंसर क्या होगा? 114 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी चयन, संहिताकरण, उद्देश्य का निर्धारण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा है, बोली के संबंध में कथन अ और ब पर विचार करें। कथन अ दे रखा है, किसी देश के एक हिस्से में बोली जाने वाली विविध भाषाओं में से एक प्रकार जो क्षेत्रीय बोली के रूप में जानी जाती है। कथन ब दे रखा है, एक समान एक समान शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले लोगों द्वारा विविध प्रकार की उपयोग की जाने वाली भाषा में से एक प्रकार की बोली के रूप में जानी जाती है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 115 का सही आंसर क्या होगा? 115 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी असही है और ब गलत है, यानी असही है इसमें और ब गलत है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा है, पत्नी से जल्दी करो हमें देर हो जाएगी, सहकर्मी से जाने का समय हो गया है हमें बैठक के लिए देर हो जाएगी, वरिष्ठ नियोक्ता से महोदय शाम के चार बज गए हैं और बैठक सवा चार बजे हैं, क्या अब हमें चलना नहीं चाहिए? भाषण में इस भिन्नता को किस रूप में जाना जाता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 116 का सही आंसर क्या होगा? 116 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी register. Next question, question number 117। 117 में पूछा है, समूह वाद विवाद में भाग लेने के लिए भाषा शिक्षण एक तर्क रखता है कि समूह में चार विद्यार्थी कनिष्ठ वर्ग से तथा, तथा एक विद्यार्थी वरिष्ठ वर्ग से होना चाहिए, जो आवश्यकता पड़ने पर कनिष्ठों की सहायता कर सके। समूह निर्माण का यह विचार किसके सिद्धांत पर आधारित है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 117 का सही आंसर क्या होगा? 117 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी वाइगोत्स्की का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118। 118 में पूछा है, समूह प्रस्ता प्रस्तुति के दौरान यदि किसी विद्यार्थी के द्वारा अनुचित व्यवहार प्रदर्शित किया जाता है, तब एक अध्यापक होने के नाते आप क्या करना चाहेंगे? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 118 का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी इससे बात करेंगे, उससे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119। 119 में पूछा है, मान्यताओं का वह समूह जो इस बात की व्याख्या करता है कि भाषा संरचनाओं या नियमों का समूह है, किस रूप में जाना जाता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। 119 का सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी संरचनात्मक उपागम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120। 120 में पूछा गया है, संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण के संबंध में कथन अ और ब पर विचार करें। कथन अ दे रखा है, शिक्षक की भूमिका सामान्यतः वाचन के लिए मॉडल होने के बजाय एक संसाधन या मॉनिटर की है। और कथन ब दे रखा है, शिक्षार्थियों को सीखने के व्यक्तिवादी उपागम के आधार पर कक्षा की गतिविधियों में भाग लेना पड़ता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 120 का सही आंसर क्या होगा? 120 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी अ सही है और ब गलत है। इसमें अ राइट है और ब गलत है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121। साथियों 120 तक ही हिंदी के क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।